डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का। बच्चों, यह Class 5 का SST बुक है और चैप्टर 15 है। चैप्टर का नाम है विश्व शांति एवं संयुक्त राष्ट्र संघ। जब 1914 ईस्वी में विश्व युद्ध छिड़ गया था, तभी से ही सभी बड़े-बड़े देशों को यह चिंता सताने लगी कि विश्व में एक शांति व्यवस्था कैसे बनाई जा सकती है। तो उन्हीं लोगों ने बैठकर आपस में एक संघ को बनाया ताकि विश्व में शांति बनाया जा सके। तो उसी से संबंधित यह चैप्टर दिया हुआ है, तो हम लोग इसको संक्षिप्त रूप में पढ़कर देखते हैं। हमारे देश की संस्कृति विश्व शांति की पक्षधर है। हमारे देश का दर्शन ही सर्वे भवन्तु सुखिनः का पोषक है। हमारा देश यह बतलाता है कि सभी देशों में शांति कायम रहे, सभी लोगों के बीच शांति कायम रहे। इसीलिए इसने सर्वे भवन्तु सुखिनः, सभी सुखी हो, इस तरह का एक यहाँ पे लाइन बतलाया गया है। हमारे देश के लोग ज्ञान का दीपक लेकर विश्व के देशों में गए। विश्व के लोग यहाँ ज्ञान एवं शांति पाने के लिए आते थे। तो बहुत पहले से ही हमारा देश जो विश्व गुरु, कल भी विश्व गुरु था, आज भी विश्व गुरु है और हमारा देश हमेशा ही विश्व गुरु के रूप में ही जाना जाएगा। इसने जो सभ्यता संस्कृति पूरी दुनिया को दी है वह कहीं भी मिलने वाला नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान से ही मिलेगा। इतिहास यह बतलाता है कि विश्व के कई देशों से समय-समय पर विदेशी लोग यहाँ पे ज्ञान की प्राप्ति के लिए आते रहे हैं। आधुनिक काल के संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा जो प्रयास शांति के लिए किए गए उनमें भी भारत का पूरा सहयोग रहा। संयुक्त राष्ट्र संघ, यहाँ पे आप एक पिक्चर देख रहे हैं, ये बहुत बड़ा बिल्डिंग है, उसका ऑफिस है और ये न्यूयॉर्क में है। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात यह अनुभव किया जाने लगा कि संसार को भयंकर युद्ध की पीड़ा से कैसे बचाया जाए। इसके लिए 1920 में राष्ट्रसंघ की स्थापना की गई। तो राष्ट्रसंघ की स्थापना जो की गई इसी उद्देश्य से किया गया था कि विश्व शांति के लिए, लेकिन राष्ट्रसंघ जो है वो सफल नहीं हुआ। उसके बाद फिर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में द्वितीय विश्व युद्ध छिड़ गया और यह एक तरह से असफल साबित हुआ। उसके बाद फिर से 30 अक्टूबर 1942 ईस्वी को कुछ बड़े-बड़े देशों ने मिलकर, जैसे कि ब्रिटेन है, अमेरिका, चीन, रूस, फ्रांस, ये सभी लोग मिलकर एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन बनाए और उसका नाम हुआ संयुक्त राष्ट्र संघ। यहाँ ये मुख्यालय है, यहाँ पे लिखा हुआ है, और यह मुख्यालय, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क अमेरिका में है। और इसका उद्देश्य यहाँ पे दिया हुआ है कि ये क्यों बनाया गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य निम्नलिखित हैं: अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा स्थापित करना, विभिन्न राष्ट्रों में समान मानवीय अधिकारों की रक्षा करना, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक अथवा मानवीय समस्याओं को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने में सहायता करना, सभी के लिए मानवीय एवं मूल स्वतंत्रता की रक्षा करना। यहाँ पे मुख्य रूप से हमको यही समझना है कि पूरे विश्व में शांति अमन हो और कोई किसी से किसी का हक न छीन पाए, बस यही इसका उद्देश्य है। संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग यहाँ पे दिया गया है: महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक तथा सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, सचिवालय, इस तरह की चीज़ें यहाँ पे दिया गया है। और एक गौरव की बात यह है कि यह सभा एक वर्ष के लिए सभापति चुनती है। सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित को सभापति चुना गया था और यह एक इंडियन थी।
सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इस तरह की सभी के बारे में यहाँ थोड़ा थोड़ा बतलाया गया है। आप अपने बुक में इसको डिटेल में पढ़ लेंगे। अस्थायी सदस्य और अस्थायी सदस्य में अमेरिका, ये अस्थायी सदस्य में है। अमेरिका, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन तथा चीन, ये इन बड़े देशों ने मिलकर इसका संगठन किया है। शेष दस अस्थायी सदस्य महासभा द्वारा दो वर्षों के लिए चुने जाते हैं। इस तरह से तो हमारा देश भी इसमें शामिल है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, जिस तरह से हमारे यहाँ उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय होता है, उसी तरह से अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी है। तो अंतर्राष्ट्रीय विवादों का निपटारा करती है। सचिवालय है, इसका मुख्य प्रशासक महासचिव होता है। महासचिव को सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा नियुक्त करती है। तो सचिवालय में जो महासचिव होता है उसको महासभा नियुक्त करती है। वहाँ सभा होता है जिसको महासभा बोला जाता है, तो उसके द्वारा वो निर्वाचित होता है। विश्व शांति भंग करने वाले मामले की और सुरक्षा परिषद का ध्यान केंद्रित करता है। भारत का संयुक्त राष्ट्र के साथ सहयोग, भारत भी इसमें सहयोग दिया हुआ है। भारत ने सदैव संयुक्त राष्ट्र के साथ सहयोग किया। कई देशों ने अपने देश से शांति सेना भेजी, कोरिया व अन्य देशों में डॉक्टरों का दल भेजा। जहाँ पे इस तरह की कोई घटना घट जाती है, कोई युद्ध हो जाता है या नेचुरल डिजास्टर, प्राकृतिक प्रकोप इस तरह से आ जाने पर वहाँ पे डॉक्टर भेजा जाता है, सेना भेजा जाता है वहाँ के लोगों को मदद के लिए। वहाँ उन्होंने घायलों का उपचार किया। प्राकृतिक प्रकोप, भूकंप, सूखा पड़ने पर दवा, वस्त्र, खाद्य पदार्थ भेजकर विश्व शांति के लिए हमेशा सहयोग किया। तो यह संयुक्त राष्ट्र संघ का ये उत्तरदायित्व है और इस तरह का वो कार्य करता भी है। तो इसके लिए अन्य देश भी उसको मदद करता है। निशस्त्रीकरण में भी भारत की महत्वपूर्ण भूमिका है। भारत ने अफ्रीका में जातीय भेद मिटाने के लिए पूरा सहयोग किया और उसके नेता नेल्सन मंडेला को सम्मानित किया। जिस तरह से हमारे इंडिया में महात्मा गांधी एक सम्मानित लीडर हैं, तो उसी तरह से दक्षिण अफ्रीका के नेल्सन मंडेला वो भी वहाँ के बहुत ही सम्मानित लीडर हैं, सम्मानित नेता हैं। और दक्षिण भारत में ही महात्मा गांधी का सबसे पहले अपमान हुआ था अंग्रेज़ों के द्वारा। वहाँ पे भी अंग्रेज़ों का राज था, उस समय हिंदुस्तान में भी अंग्रेज़ों का राज था। तो वहाँ जब महात्मा गांधी का अपमान हुआ तो उसने मन में ही ये फैसला ले लिया कि यहाँ तुमने अपमानित किया है, मैं तुम्हें अपने देश से बाहर निकालूंगा। और उसके बाद जो है वे इंडिया आ जाते हैं और उसके खिलाफ आंदोलन चलाना शुरू कर देते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ हमारे देश को सामाजिक शैक्षिक सहयोग करता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मलेरिया उन्मूलन, तपेदिक निवारण के लिए सराहनीय सहयोग दिया। और इस तरह से कई सारी बीमारियां जब फैल जाती है तो उसके टीका के लिए या उसको कैसे क्योर किया जाए, देश से बाहर निकाला जाए, इसके लिए भी एक संस्था बनी हुई है संयुक्त राष्ट्र संघ में और उसके द्वारा जो है विश्व स्वास्थ्य का काम वो करती है। तो इसमें भी हमारा देश उसको सहयोग करता है। तो यहाँ पे इसका क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें बहुत कम क्वेश्चन दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैं जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसका मैं आंसर आप लोगों को बनाकर दे देता हूँ। और ये टू नंबर थ्री नंबर में आंसर बनाने की जरूरत नहीं है, मैं यहीं पे बतला दे रहा हूँ। भारत की प्रथम महिला जो संयुक्त राष्ट्र संघ की अध्यक्ष बनी, सही विकल्प पर चिन्ह लगाएं। तो अभी आप लोगों को दिखाएं हम विजय लक्ष्मी पंडित, ये तो इसका आंसर हो जाएगा विजय लक्ष्मी पंडित, ये आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में संयुक्त राष्ट्रसंघ का मुख्यालय कहाँ है, सही विकल्प पर चिन्ह लगाइए। तो चैप्टर में पढ़ते वक्त आप लोगों ने देख लिया है, न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्रसंघ का मुख्यालय है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। और बाकी जो क्वेश्चन है इसके आंसर मैं आपको बना के देता हूँ, तो आइए इसको बनाते हैं। यह है चैप्टर थर्टीन का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। भारतीय संस्कृति में शांति के लिए क्या उद्घोष है? भारतीय संस्कृति में शांति के लिए उद्घोष है सर्वे भवन्तु सुखिनः। संयुक्त राष्ट्रसंघ की स्थापना कब और कहाँ हुई? संयुक्त राष्ट्रसंघ की स्थापना सन 1945 में अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में हुई। सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य कौन-कौन देश हैं? सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य ब्रिटेन, अमेरिका, चीन, रूस और फ्रांस है। मानव कल्याण के लिए संयुक्त राष्ट्र ने क्या किया है? मानव कल्याण के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने प्राकृतिक प्रकोप, भूकंप, सूखा पड़ने पर दवा, वस्त्र, खाद्य पदार्थ भेजकर विश्व शांति के लिए सहयोग किया है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ में क्या सहयोग किया है? भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ के सहयोग में अपने देश से शांति सेना भेजा, कोरिया या अन्य देशों में डॉक्टरों का दल भेजा, वहां उन्होंने घायलों का उपचार किया। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? संयुक्त राष्ट्र के महासचिव की नियुक्ति महासभा करती है। इसमें टू नंबर और थ्री नंबर का क्वेश्चन पहले ही बतला दिया गया है और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं या व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके जैसे कई स्टूडेंट हैं उन्हें भी इसका फ़ायदा मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।